टीना आज फिर पार्लर गई थी।
बेटा हर्ष, एक बार फोन तो मिला इस टीना का। पाँच घंटे हो गए बेटा, अभी तक लौट कर नहीं आई।
मम्मी क्या बोल कर गई थी आपको?
बेटा मुझसे तो यही बोली कि मम्मी जी मैं पार्लर जा रही हूँ, कुछ देर में लौट कर आती हूँ। मुझे लगा नई नई शादी है, गई होगी फेशियल वैक्सिंग करवाने, लेकिन बेटा फिर भी घंटे दो घंटे में वापस आ जाना चाहिए था ना।
अरे तो आप उसे कॉल कर लेती ना।
अरे दसियों बार तो नंबर मिला लिया, लेकिन उसका नंबर लग ही नहीं रहा।
तब तो वाकई चिंता की बात है। अच्छा मैं उसकी सहेली को फ़ोन लगाकर पूछता हूँ, शायद उसे कुछ पता हो।
हाँ बेटा तू ये सही कह रहा है, पूरा दिन कान पर फोन लगाकर मोना मोना करती रहती है। इस मोना को जरूर पता होगा कि आज टीना कहाँ गई है।
हर्ष टीना की सहेली मोना को फोन मिलाता है।
हेलो मोना, मैं हर्ष बात कर रहा हूँ, टीना का हस्बैंड। अच्छा एक बात बताओ, तुम्हारी टीना से कोई बात हुई थी क्या कि आज वो कहीं जाने वाली है? उसने कुछ बताया था तुम्हें?
नहीं तो मेरी तो कोई भी बात नहीं हुई। वैसे आपको बताए बिना वो भला कहाँ जाएगी? अरे आसपास कुछ लेने गई होगी, अभी लौट आएगी।
अच्छा अच्छा ठीक है, मैं बाकी के दोस्तों से भी बात कर लेता हूँ, हो सकता है किसी को कुछ पता हो।
अरे जीजा जी आप तो बड़े भोले हो, ज़रा सा मजाक भी नहीं समझते। <laughs> हाँ वे टीना मेरे ही साथ है और हम बस घर पहुंचने ही वाले हैं।
मम्मी टीना बस घर पहुंचने वाली है, चिंता की कोई बात नहीं है, वो अपनी सहेली के साथ ही थी।
कुछ ही देर में टीना घर पहुंच जाती है।
अरे टीना कहाँ चली गई थी तुम? फ़ोन भी बंद कर रखा है, मम्मी कितना परेशान हो रही थी। और ये सर ढक कर क्यों घूम रही हो?
अरे मम्मी जी वो क्या है ना, मेरे फ़ोन की बैटरी ख़त्म हो गई थी, इसलिए फ़ोन नहीं लग रहा होगा। मैं मम्मी जी को बताकर तो गई थी कि पार्लर जानी हूँ।
अरे तो पाँच घंटे लगते हैं क्या पार्लर में?
अरे मैं तो बस एक हेयर स्पा कराने गई थी, लेकिन जब वो मेरा हेयर स्पा करने लगी तो हेयर ड्रेसर ने बताया कि
मैडम आपके हेयर काफ़ी डैमेज लग रहे हैं और पाँच छः ग्रे हेयर भी दिखाई दे रहे हैं। आप कोई अच्छा सा हेयर कलर करा लोगी तो ग्रे हेयर भी कवर हो जाएंगे और आप पहले से ज़्यादा ट्रेंडी दिखाई देंगी। वैसे भी आजकल तो हेयर कलर कराने का फैशन है, आपकी पर्सनालिटी ना चेंज हो जाएगी एकदम से। वैसे भी आजकल बाल काले कौन रखता है।
अरे बाल तो सबके काले ही होते हैं भाई, ये पार्लर वाले तुम्हें कुछ भी पट्टी पढ़ा देते हैं और तुम मान भी जाती हो। अब काले नहीं तो क्या नीले बाल रखने का फैशन चल पड़ा है? क्या बात करती हो।
अरे वाह, एकदम सही पहचाना। <laughs> मैंने ब्लू कलर ही करवाया है। इतना कहकर टीना अपने सर पर रखा दुपट्टा हटाकर पति के सामने आती है।
हाय राम, ये क्या हुलिया बना लिया तूने बहू, ऐसे नीले बाल तो जोकर के भी नहीं होते।
आपकी बातों का ना मुझे बुरा नहीं लगा मम्मी जी, आपकी उम्र हो गई है, आपको आजकल के फैशन और नए नए ट्रेंड्स का कहाँ पता होगा। आप देखना, अब मेरा न्यू हेयर स्टाइल देखकर मोहल्ले में आपकी इज्जत बढ़ जाएगी। हर किसी के मुंह पर आपकी बहू की ही चर्चा होगी। आप ही बताइए, इतनी बड़ी टीचर कॉलोनी में है कोई ऐसा जिसका मेरे टक्कर का हेयर स्टाइल हो?
नहीं बेटा, तू कॉलोनी की बात कर रही है, मुझे तो लगता है कि ऐसे नीले बाल कराने वाली तो दुनिया की पहली औरत है। अरे भगवान बचाए ऐसे नास पीटे फैशन से।
अरे तू छोड़ना टीना, तेरी फैमिली को तेरी फैशन सेंस की कोई वैल्यू ही नहीं है। मैं बोल रही हूँ ना, तू एकदम सुपर मॉडल लग रही है। तू बस मुझ पर ट्रस्ट कर, फिर देख।
सहेली मोना की चिकनी चुपड़ी बातें सुनकर टीना उसकी बातों में फंस जाती है। अगले दिन टीना के यहाँ पड़ोस वाले घर से कीर्तन में जाने का बुलावा आता है।
बहू मैं कीर्तन में जा रही हूँ, तू घर में रुक कर काम देख लेना। हाँ।
टीना जल्दी जल्दी काम निपटाकर पड़ोस में चल रहे कीर्तन में पहुंच जाती है।
अरे मिसेज शर्मा, ये कौन है?
पता नहीं, आपने इनवाइट किया होगा। आप सोचो ये कौन है।
मिसेस शर्मा और मिसेस गुप्ता अभी खुसर पुसर कर ही रही थी कि तभी टीना की सास मधु टीना को आवाज लगाती है।
अरे टीना बहू, पूजा में सर ढक कर बैठते हैं बेटा। और एक बात बता, दूध तो फ्रिज में रख दिया था ना?
हाँ जी मम्मी जी, मैं सब काम करके आई हूँ जो आपने बताए थे।
ये मधु की बहू है? हाय हाय, ये कैसा भेस बना लिया इसने। अभी कुछ दिन पहले तक तो इंसान की बच्ची लगती थी, अब देखो ऐसा लग रहा है कि सर पर नीले पेंट की बाल्टी पलट गई हो इसके।
मेरी तो हंसी नहीं रुक रही, नीले बाल रंगवा के ये कहीं खुद को मोर तो नहीं समझ रही है। मोरनी बागम्मा बोले आधी रात।
इतना कहकर मिसेस गुप्ता जोर जोर से हंसने लगती है।
अरे यार, एक से बढ़कर एक फैशनेबल औरतें देखी है, लेकिन ऐसा बेहुदा फैशन पहली बार देख रही हूँ।
तुम लोग रुको, मैं जरा मधु से मजे लेकर आती हूँ। मान गए बहन जी, आपकी बहू तो लाखों में एक है।
लाखों में एक नहीं है, इनकी बहू बस एक ही है। <laughs> उसके जैसा कोई दूसरा हो ही नहीं सकता। टीना जैसा हेयर स्टाइल तो किसी मॉडल या हीरोइन का भी नहीं होगा। अरे वो बेचारी ना गलती से ये कलर करा के आई, मैंने कहा कि ये कलर अच्छा नहीं लग रहा, चेंज करा ले।
इतना कहकर मधु वहां से उठकर वापस अपने घर की तरफ जाने लगती है। तभी पीछे से मिसेस गुप्ता की मोरनी बागामा बोले गाना गाते हुए आवाज़ सुनाई देती है और सबकी ठहाका लगाकर हंसने की आवाज़ भी सुनाई पड़ती है।
इतने सालों में कमाई हुई इज्जत इस टीना ने मिट्टी में मिला दी। आज कॉलोनी में हर कोई मेरा मजाक उड़ा रहा है। मिसेस वर्मा की बात सुनकर तो इतना गुस्सा आ रहा है। कह रही थी आपकी बहू की दिमागी हालत तो ठीक है ना? अरे मैं पूछती हूँ क्या जरूरत थी ऐसा रंग बालों में पुतवाने की? लोग मुझे आकर ऐसी ऐसी बातें पूछे। आने दो आज इस टीना को, अभी इसकी खबर लेती हूँ।
कुछ देर बाद।
टीना बहू, बहुत हो गया तेरा तमाशा। मैं साफ साफ कह रही हूँ, अपने बालों का कलर चेंज करवा ले और कोई इंसानों वाला कलर इन बालों में पुतवा करा। कॉलोनी में मेरा घर से बाहर निकलना मुश्किल हो गया है। हर कोई मुझे तेरे बालों को देखकर चिढ़ा रहा है।
अरे मम्मी जी, आप नाराज़ क्यों हो रही है? ठीक है ना, अगर आप कह रही हैं तो मैं अपना मैं हेयर स्टाइल चेंज कर लेती हूँ। टीना फिर से पार्लर जाती है और सास के कहे अनुसार नया हेयर कलर करवाकर घर लौटती है।
अरे टीना बहू, दिखा दो बेटा, आप कैसा कलर करा के आई हो?
टीना अपने सर से दुपट्टा हटाती है तो उसका हेयर कलर देखकर मधु अपना सर पकड़कर जमीन में बैठ जाती है।
अरे तुझे कहा था ना कि इंसानों वाला कलर करा के आना, तो फिर से ये घोड़े की पूंछ की तरह दुरंगे बाल करा के आ गई। क्या है ये, आधे बाल पीले आधे लाल। हे भगवान, मेरा तो कॉलोनी में निकलना दुश्वार हो गया है। सब मजाक बनाते हैं। वो नीले रंग से जान छुटी तो अब ये दुरंगे बाल करा कर आई। मैं कहती हूँ काले भूरे बाल भी इंसानों के ही होते हैं ना। अगर हमारे बाल काले हैं तो क्या हम इंसान नहीं लग रहे?
अरे मम्मी जी, मेरे बाल सफ़ेद होने शुरू हो गए हैं। अब आप ही बताओ, क्या आपको अच्छा लगेगा आपकी नई नवेली बहू को कोई बुढ़िया कहे तो?
लगता है ये ऐसा नहीं मानने वाली, इसका कुछ ना कुछ इंतजाम तो करना ही होगा।
उस रात जब टीना सोने जाती है तो हर्ष और उसकी माँ मधु मिलकर एक चाल चलते हैं। अगली सुबह। हर्ष, हर्ष जल्दी आओ, ये देखो मेरे बालों को क्या हो गया। देखो तो तकिए के पास कितने सारे बाल टूट कर बिखरे हुए हैं। और ये मेरे सर में अचानक से इतने सारे सफेद बाल कहाँ से आ गए?
अब मुझे क्या बता रही हो, जाओ जाकर अपनी सहेली मोना को बताओ। हम तो गंवार लोग हैं ना, हमें फैशन की सेंस कहाँ है। अरे उसे पक्का पता होगा कि ये बाल की झाड़ू ठीक कैसे होगी।
पति की बात सुनकर टीना जोर जोर से रोने लगती है।
नहीं नहीं, मुझे कुछ नहीं पूछना। अगर मेरे सारे बाल झड़ गए तो उसे क्या फर्क पड़ेगा, गंजी तो मैं होंगी ना। बेटा, मैंने तुझे कितना समझाया कि ये सब कलर बालों के लिए ठीक नहीं होता, लेकिन तूने मेरी एक बात नहीं मानी। ऊपर से जग हंसाई कराई सो अलग। अब देख, तेरे आधे बाल सफेद हो गए और आधे टूट कर बिस्तर पर गिरे हैं।
मैं अपनी गलती मानती हूँ मम्मी जी, आप बताइए ना अब मैं क्या करूँ कि मेरे बाल ठीक हो जाए।
पहले तो जाकर अपने बाल सही करवा के आ, और हाँ, अब से ये महंगे शैम्पू और पार्लर का चक्कर छोड़ दे। मैं तुझे आंवला शिकाकाई बना कर दूंगी, उसे बाल में लगा, फिर देख कमाल।
बेचारी टीना इतना डर गई थी कि सास की सारी बातों पर झट से रजामंद हो जाती है।
अच्छा अब जा और जाकर अपने बाल धो ले। मैंने तेरे बालों में वाइट कलर लगाया था तुझे सबक सिखाने के लिए, कुछ नहीं हुआ तेरे बालों को। चल अब रोना बंद कर पगली।
सासू माँ की बात सुनकर टीना की जान में जान आती है और वो आगे से बालों पर कोई केमिकल इस्तेमाल न करने की कसम खा लेती है।
अरे बहू, क्या कर रही है? जरा ये साड़ी पहन के तो दिखा। आज हम सब मोहल्ले की औरतें बाजार गई थी, तभी मुझे एक दुकान पर ये साड़ी दिखाई दी, मैंने तेरे लिए खरीद ली।
अरे वाह माँ जी, ये तो बड़ी सुंदर साड़ी है, मैं अभी पहन कर आती हूँ।
फिर गीता साड़ी पहन कर आती है। अरे वाह, कितनी सुंदर लग रही है तू। तभी दरवाजे की घंटी बजती है। ठहर जा, मैं देखती हूँ कौन है। गीता की सास जैसे ही दरवाजा खोलती है, सामने अपनी बहन को देख बड़ी खुश हो जाती है। अरे कमला, तू इस तरह अचानक कैसे आ गई? एक फोन कर देती, मैं मनोज को तुझे लेने के लिए स्टेशन पर भेज देती।
अरे तुझसे मिले बहुत दिन हो गए, तू तो गांव आने से रही, तो मैंने सोचा मैं ही तुझसे आकर मिल लूं। <laughs>
तभी कमला पूरे घर को देखती है।
अरे वाह, घर तो बड़ा शानदार है।
फिर कमला सामने खड़ी गीता को देखती है और कहती है,
अरे बहू, तूने साड़ी तो बहुत सुंदर पहन रखी है, कहीं शादी में जा रही है क्या? हम्म?
अरे नहीं नहीं, ये साड़ी तो मैं आज ही बाजार से खरीद कर लाई हूँ अपनी बहू के लिए। क्यों, मेरी पसंद अच्छी है ना? दोनों सास बहू का प्यार देखकर कमला मन ही मन सोचती है,
अरे लड़ाई झगड़े का दूसरा नाम ही सास बहू है, लेकिन यहाँ तो रामायण उल्टी चल रही है। दोनों एक दूसरे के साथ कितना मिलजुल कर रहती हैं। हम्म, मुझे ही कुछ करना पड़ेगा।
फिर अगले दिन गीता रसोई घर में खाना बना रही होती है, तभी कमला उसके पास जाकर कहती है,
अरे वाह, हम्म, बड़ी अच्छी खुशबू आ रही है, क्या बना रही है बहू?
जी आलू के पराठे बना रही हूँ मैं। कमला इधर उधर देखती है, फिर धीरे से गीता से कहती है,
अरे जिस दिन से मैं इस घर में आई हूँ, मैं रोज देखती हूँ तू अकेले घर का सारा काम करती है, मुझे तुझ पर बड़ा तरस आता है। अरे तू अपनी सास से भी कुछ काम करवा लिया करना।
गीता मुस्कुराकर जवाब देती है, अरे माँ जी, मेरे होते हुए भला मेरी सास को काम करने की क्या जरूरत है? अरे बहू, तू अभी नई नई इस घर में आई है, तुझे कुछ नहीं पता। मैं तो तुझे बुजुर्ग होने के नाते समझा रही हूँ। मैंने ये बाल धूप में सफेद नहीं किए, दुनिया देख कर बैठी हूँ। मैं अपनी बहन को अच्छी तरह जानती हूँ। कल ही वो मुझसे कह रही थी, जब से गीता इस घर में शादी करके आई है, हमारा तो एक नौकरानी का खर्चा बच गया। गीता हैरानी से कमला से पूछती है, क्या सच में माँ जी मेरे बारे में ऐसा सोचती हैं? हाँ बिल्कुल ऐसा सोचती हैं। अरे मैं तो तुझे अपनी बेटी की तरह मानती हूँ, इसलिए तुझे समझाने आ गई, आगे तेरी मर्जी। इतना कहकर कमला वहां से चली जाती है। फिर उसी शाम जब गीता की सास बाजार से सब्जियां लेकर घर आती है तो उसे देखकर कमला कहती है, अरे क्या हुआ बहन, आज तूने बाजार से आने में बहुत देर कर दी। <laughs> अब क्या बताऊं कमला, आजकल मेरे घुटनों में बहुत दर्द रहता है, ठीक से चला भी नहीं जाता। हाँ तो अब क्या पछता रही है, इसमें आखिर गलती तो तेरी ही है ना। बहू के होते हुए सास अगर घर में नौकरानी की तरह काम करे तो उसका तो यही हाल होगा ना। अरे कभी गांव आकर देख, हम अपनी बहुओं को तलवार की धार पर रखते हैं। अरे तुझे क्या पता तेरी बहू पीठ पीछे तेरे बारे में क्या बातें करती हैं। कल ही तेरी बहू की बातें सुन रही थी, पड़ोस की मीना से कह रही थी, मेरी सास के होते हुए मुझे अपने घर में नौकरानी रखने की कोई जरूरत नहीं है। अरे ये क्या कह रही है, मेरी बहू मेरे बारे में ऐसी बातें कभी नहीं कर सकती। अरे तू तो मेरी बहन है, भला तुझसे मैं झूठ क्यों बोलूंगी? मैं तो तेरे भले के लिए बोल रही हूँ। सारा दिन अपनी बहू की चाकरी में बिता देती है, कभी बाजार से सब्जियां लाती है तो कभी उसके लिए महंगी महंगी साड़ियां लाती है। अरे तेरी अपनी कोई जिंदगी है या नहीं है? फिर गीता की सास कमला की बातें सुनकर सोच में पड़ जाती है और तभी मौका पाकर कमला वहां से चली जाती है। अगले दिन से कमला रोज गीता और उसकी सास दोनों को एक दूसरे के खिलाफ भड़काना शुरू कर देती। फिर एक दिन, अरे बहन, मैंने सुना है तेरे शहर का बाजार बहुत बड़ा है और वहाँ दुनिया भर की सभी चीजें मिलती हैं। मैं सोच रही थी क्यों न चलकर आज बाजार घुमाते हैं। अच्छा ठीक है, मैं अभी बहू से पैसे लेकर आती हूँ, फिर हम दोनों चलते हैं।
तभी विमला मुंह बनाकर कहती है, अरे कैसी सास है तू जो अपनी बहू से पैसे मांगती है, शर्म नहीं आती तुझे? मैं तो समझती थी तू इस घर की मालकिन है। खैर आखिरकार तेरी बहू सच ही कहती है, तू इस घर में किसी नौकरानी से कम नहीं है। विमला की बातें सुनकर गीता की सास को गीता के ऊपर बहुत गुस्सा आता है और वो सीधे गीता के कमरे में जाकर उससे तिजोरी की चाबी मांगने लगती है। तभी गीता भी अपनी सास से नाराज थी और वो तिजोरी की चाबी देने से इनकार कर देती है। फिर देखते ही देखते दोनों में बहस शुरू हो जाती है। दूसरी तरफ कमला दोनों को एक दूसरे के साथ लड़ता देख मन ही मन बहुत खुश होती है। <laughs> आखिर मेरा नाम भी कमला है, जो एक बार ठान लेती हूँ उसे करके दिखाती हूँ। आखिरकार इस घर की शांति भंग हो ही गई। <laughs> तभी मनोज दफ्तर से जल्दी घर आ जाता है, लेकिन घर में आते ही वो देखता है कि उसकी माँ और पत्नी किसी बात को लेकर एक दूसरे से बहस कर रही हैं। तभी मनोज की नजर अपनी मौसी पर पड़ती है, जो एक कोने में खड़ी मुस्कुरा रही होती है। मनोज समझ जाता है कि ये सब उसकी मौसी का किया धरा है। फिर मनोज अपनी मौसी को सबक सिखाने की ठानता है। उसी रात मनोज अपनी मौसी की बहू मंजू को फोन करके सारी बात बता देता है और उसे अपने घर आने के लिए कहता है। अगले दिन कमला आराम से सोफे पर बैठकर टीवी देख रही होती है। तभी अचानक वहां उसकी बहू मंजू आ जाती है और आते ही अपनी सास को डांटने लगती है। अरे वाह माँ जी, आप तो एक नंबर की झूठी है। मुझसे कह के आई थी कि मैं तीर्थ यात्रा पर जा रही हूँ, लेकिन आप तो यहाँ मजे मार रही हैं। तभी गीता और उसकी सास भी वहां आ जाते हैं। उन्हें देखकर विमला झिझकते हुए अपनी बहू से कहती है, अरे बहू तू बेकार में नाराज हो रही है, मैं तो बस आने ही वाली थी। अरे माँ जी, मुझे मत सिखाइए, मैं आपको अच्छी तरह जानती हूँ। लोगों के घरों में आग लगाने के अलावा आप करती क्या हैं? ये तो अच्छा हुआ कि रात को मनोज भैया ने मुझे फोन करके सब बता दिया। कम से कम इन लोगों को तो चैन से रहने दो। बहुत हो गया, अभी के अभी आप घर चलिए। तभी कमला की असलियत देख गीता और उसकी सास एक दूसरे को देखकर मुस्कुराती है और कमला अपना सामान बांधकर अपनी बहू के साथ वहां से चली जाती है।